तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी ने अभी ये वीडियो देखी होगी, तो वीडियो अभी मैंने आपको दिखाई है। तो आपको ये वीडियो कैसे बनानी है वो आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो वीडियो बिल्कुल छोटी सी है और इसमें जल्दी से मैं आपको बता दूंगा, तो वीडियो को स्किप मत करना जिससे कि आपसे कोई स्टेप ना छूटे।
और उससे पहले मेरा आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जिस किसी ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। और चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर आपको ये पता करना है कि काइनमास्टर को कैसे यूज़ करना है और वीडियो एडिटिंग कैसे करनी है मोबाइल के अंदर, तो उस सभी के मैंने यहाँ पे आई बटन में लिंक दे दिया, वहाँ पे जाके आप इन वीडियोज़ को देख सकते हो। और काइनमास्टर क्रैक कैसे डाउनलोड करना है उसकी मैंने यहाँ पे वीडियो लगा रखी है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको एक वीडियो ले लेनी है, जो भी आप वीडियो बनाना चाहते हो, जिस वीडियो के अंदर आप ये इफेक्ट लगाना चाहते हो। जैसे मैंने इस वीडियो के अंदर लगाना है तो मैं आपको ये वीडियो दिखाता हूँ। तो इस वीडियो के अंदर आपको स्टेप लगाना है, तो आपको क्या करना है, ये वाली वीडियो जो है इसको आपको ले लेना है और आपका कोई भी सॉफ्टवेयर जिसके अंदर आप वीडियो एडिटिंग करते हो आपको उस सॉफ्टवेयर के अंदर इस वीडियो को निकालना है। और लास्ट जो आपका फ्रेम रहेगा, मतलब जो लास्ट का स्क्रीनशॉट रहेगा, उसका आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है। और स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपको उस स्क्रीनशॉट को अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर सेव कर लेना है। उसके बाद आपको कोई भी फ़ोटो, जैसे इसके अंदर मैंने शिव की फ़ोटो लगाई है, आपको कोई भी फ़ोटो जो इसके अंदर लगानी है आपको फ़ोटो गूगल से डाउनलोड कर लेनी है। तो उस फोटो को डाउनलोड करने के बाद आपको पिक्सार्ट में जाना और उस फोटो को एडिट करके अपने फ़ोटो के ऊपर लगा देना है, जहाँ पे भी आपको वो लगा के यूज़ करनी है और जहाँ पे भी आपको जो चीज़ दिखानी है वहाँ पे आप उसको अपलोड कर लीजिए। जैसे मैंने इस फोटो के अंदर यहाँ पे अपनी लगाई है, तो आप ऐसे लगा के उस फोटो को सेव कर दीजिए। और सेव करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, आपके प्ले स्टोर में जाना है और प्ले स्टोर में जाके आपको एक प्रीक्वेल करके एप्लीकेशन मिलेगी, आपको प्रीक्वेल एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है। आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगी और आईफोन में भी आपको एप्लीकेशन स्टोर के ऊपर मिल जाएगी। और वैसे भी आप गूगल से इसको डाउनलोड कर सकते हो। और उसके बाद जब आप इसको डाउनलोड करके यूज़ करना शुरू करोगे तो वहाँ पे आपको पेड वाला दिखाएगा, लेकिन आपको स्किप कर देना है उसको और सिंपली अपनी एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। और ओपन करने के बाद आपको वहाँ पे फ्लैश वार्निंग वाला जो टेम्पलेट है वो दिखाई दे जाएगा, आपको सिंपली उसको यूज़ करना है। तो यूज़ करने के बाद आपको उसको डाउनलोड करना है। तो जैसे आप उस पर क्लिक करोगे तो आपकी वो डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। जैसे वो डाउनलोड हो जाएगा उसके बाद आपको अपनी वो फ़ोटो लेनी है जिस फोटो को आपको अपनी वीडियो के अंदर लगाना है। तो आपको सिंपली उस फोटो के ऊपर उस इफेक्ट को यूज़ करना है और जैसे आप उसको यूज़ करोगे तो आपकी एक वीडियो बन जाएगी जी I F type. तो आपको वो डाउनलोड कर लेनी, डाउनलोड करने के बाद वो आपके मोबाइल फ़ोन में सेव हो जाएगी। उसके बाद आपको सिंपली दोबारा से अपने वीडियो एडिटिंग के सॉफ्टवेयर में जाना है। जैसे मैं काइनमास्टर में यूज़ कर रहा हूँ तो मैं काइनमास्टर में जाऊँगा और जहाँ तक मैंने वो वीडियो लगाई थी वहाँ के बिल्कुल लास्ट स्टेप पे जाके मैं इस वीडियो को पेस्ट कर दूंगा और वहाँ पे जहाँ तक मुझे ये वीडियो चाहिए वहाँ तक मैं इसको कट करके एक वीडियो एक्सपोर्ट कर लूँगा।
और वीडियो का एक्सपोर्ट करने के बाद आप इसको यूज कर सकते हो जहाँ पे भी आपको ये यूज करनी है। और रही बात गाने की, तो गाना आप instagram पे जाओगे वहाँ से भी आप डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो या डायरेक्ट आप यूज़ कर सकते हो। आपको फ्लैश वार्निंग लिखनी है तो आपका यही गाना वहाँ पे आ जाएगा। और उसके अलावा अगर कोई और गाना लगाना है तो आप वो भी इसके अंदर यूज़ कर सकते हो। आपको सिंपली काइनमास्टर में भी आप वो गाना ऑफलाइन लगा सकते हो और वैसे भी आप जिस ऐप के ऊपर इसको अपलोड करोगे वहाँ पर भी आप इस गाने को लगा सकते हो। I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोज़ और इफेक्ट्स के लिए। तो मिलते हैं अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए JAI HIND, VANDE MATRAM.